काजल राघवानी खेसारी लाल यादव के साथ जो कुछ नेपाल में हुआ उससे खुश है। जी हाँ, अगर आप काजल राघवानी के इंस्टा को टटोले तो आपको ये सारी बातें सही लगेंगी। वैसे आजकल काजल राघवानी कुछ ज़्यादा ही बोल्ड और बिंदास हो गई हैं, जहां काजल कभी किसी को जवाब देती हुई भोजपुरी इंडस्ट्री में नहीं नज़र आती थी, अब वो अपने इंस्टा रील के माध्यम से अपने विरोधियों को धूल चटाना बखूबी जानती हैं। वैसे खेसारी और काजल की दुश्मनी जगजाहिर है। खेसारी लाल यादव के खेमे से निकल चुकी हैं काजल राघवानी और अब पवन सिंह के खेमे की शान बन चुकी हैं। पवन सिंह के साथ वो लंदन में एक फिल्म भी कर रही हैं। साथ ही साथ खेसारी के जितने भी दुश्मन हैं, फिर वो चाहे प्रदीप पांडे चिंटू हो या फिर हो रितेश पांडे, सभी के साथ बैक टू बैक फिल्में कर रही हैं काजल राघवानी। अब ऐसे में काजल राघवानी के कुछ पोस्ट पर सवाल उठने लगे हैं। जी हाँ, इंस्टा पर वो लगातार दो तीन पोस्ट की हैं, जिसे देखने के बाद लोग ये कह रहे हैं या, या यूं कह लें कयास लगा रहे हैं कि खेसारी लाल यादव को सब कुछ कहा है काजल राघवानी ने। और वैसे तो काजल राघवानी इस तरह की इंसान नहीं है कि लोगों को इस तरह की बयानबाजी करें, लेकिन काजल राघवानी भले ही लंदन में है तो क्या, लेकिन भोजपुरी इंडस्ट्री में क्या गपशप हो रही है ये सभी के कानों में है। और अब जब काजल राघवानी से खेसारी का रिश्ता टूट चुका है, ऐसे में काजल राघवानी जो कुछ कर रही हैं या जो कुछ बोल रही हैं सभी उसे खेसारी से ही रिलेट कर रहे हैं। इसलिए फैंस जो खेसारी के हैं वो काजल राघवानी को बहुत ही ज़्यादा ट्रोल कर रहे हैं। आप क्या कहेंगे हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना।